Hello friends, welcome to Study Lifi YouTube channel. तो आज का सेशन जो हमारा रहेगा ये रहेगा मौर्य काल के बारे में। टॉपिक का नाम आप देख सकते हो आपके सामने है, मौर्य काल के बारे में पढ़ेंगे। और यहाँ पे देखो ये टॉपिक है मौर्य काल, इससे संबंधित 40 प्लस क्वेश्चंस यहाँ पे मैंने लिए हैं। थंबनेल में देखो यहाँ पे 40 क्वेश्चन रख रखे हैं, मतलब कि यहाँ पे लिखा हुआ है 40 प्रश्न, लेकिन 40 से ज्यादा यहाँ पे क्वेश्चंस लिए गए हैं। और ये 40 क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट है कि एक बार आपने अगर ये वीडियो स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देख लिया तो आप कोई भी एग्जाम फेस करोगे, उन एग्जाम में आपको जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे इस टॉपिक से, वो इन्हीं 40 क्वेश्चंस के अंदर से मिलेंगे। तो चलो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मौर्य सिंहासन पर निम्न में से कौन बैठा। तो देखो चंद्रगुप्त मौर्य के बाद चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र जिनका नाम है बिंदुसार, ये मौर्य सिंहासन पर बैठा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि बिंदुसार है, इसके शासन के दौरान अशांति कहाँ थी। तो बिंदुसार की बात करें तो बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति थी तक्षशिला में। तो आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन बी, ऑप्शन बी नहीं सॉरी, यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है तक्षशिला। अगला क्वेश्चन है कि बिंदुसार के दरबार में कौन सा यूनानी राजदूत आया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो यहाँ पे आपको आंसर रखना है जो डाइमेक्स यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे, ये भी बहुत बार पूछा गया है। तो चंद्रगुप्त मौर्य की बात करें तो इन्होंने अपने अंतिम दिन गुजारे श्रवण बेलगोल में। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है कि यूनानियों को भारत से बाहर किसने किया था। तो देखो यूनानियों की बात करें तो यूनानियों को भारत से बाहर किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा कि चंद्रगुप्त मौर्य है, इन्होंने यूनानियों को भारत से बाहर किया। अगला क्वेश्चन है कि किस प्रसिद्ध शासक को शिलालेखों का जनक कहा जाता है। तो शिलालेखों का जनक कहते हैं अशोक को। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अशोक। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य वंश के शासन के दौरान स्थानिक कौन था। तो मौर्य वंश है, इसके शासन के दौरान स्थानिक की बात करें तो ये कहा जाता है जिला प्रशासक को। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जिला प्रशासक। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य वंश के तत्काल बाद कौन सा वंश है जिसने आकर मगध राज्य पर शासन किया। तो मौर्य वंश के बाद जो मगध पर शासन किया ये वंश कौन सा था, शुंग वंश। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शुंग। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत का नाम क्या था, ये बताना है। तो मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत की बात करें तो इनका नाम है मेगस्थनीज, आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन्होंने एक बुक भी लिखी है इंडिका, ये भी पूछा जाता है कई बारी। अगला क्वेश्चन है कि अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख है ये किसमें किया गया है, ये बताना है, किस शिलालेखों में किया है। तो अशोक की तीर्थ यात्राओं का जो उल्लेख किया गया है ये किया गया है सातवां और आठवां शिलालेख है इसमें। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है।
अगला क्वेश्चन है कि अशोक का कौन सा स्तंभ है जिस पर मोर का चित्र बना है? तो अशोक, जो अशोक है इसकी बात करें तो इसका जो लौरिया स्तंभ है इस पर बना है मोर का चित्र, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है कि अशोक के काल में कौन सा वो देश है जिसके राजा ने उसके समान देव नाम प्रिय की उपाधि ग्रहण की? तो ये कि श्रीलंका के राजा जिनका नाम है तिस्क, तो आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था ये बताना है। तो मौर्य साम्राज्य में जो प्रचलित मुद्रा थी इसका नाम था पण, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पण। अगला क्वेश्चन है कि सेल्यूकस द्वारा भारत पर आक्रमण कब किया गया? तो सेल्यूकस है इसके द्वारा भारत पर आक्रमण किया गया था 305 ईसा पूर्व, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी है, ये हमारा यहाँ पे सही क्वेश्चन है, मतलब सही आंसर है इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि कौन से अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है? तो गाइस रानी का अभिलेख कहते हैं जो कौशाम्बी अभिलेख है इसको, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है यहाँ पे अर्थशास्त्र ग्रंथ का प्रमुख विषय क्या है ये बताना है। तो अर्थशास्त्र ग्रंथ का प्रमुख विषय की बात करें तो यह है शासन व्यवस्था, आपको याद रखना है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है कि अशोक के समय कलिंग की राजधानी क्या थी? Very very important guys, mark कर सकते हो आप, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। और अशोक के समय कलिंग की जो राजधानी थी ये थी तोशाली, आपको याद रखना है कलिंग की राजधानी तोशाली, कब? अशोक के समय। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य प्रशासन कितने प्रांतों में विभाजित है? तो मौर्य प्रशासन की बात करें तो पांच प्रांतों में विभाजित है, तो आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य शासकों की राष्ट्रीय भाषा कौन सी थी? तो जो मौर्य शासक थे इनकी जो राष्ट्रीय भाषा थी ये थी प्राकृत, आपको याद रखना है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है कि इतिहास में सर्वप्रथम अभिलेखों का निर्माण तथा कलाकृतियों में सर्वप्रथम पाषाण का जो प्रयोग है ये किसके शासन में प्रारंभ माना जाता है? तो ये माना जाता है अशोक के शासन में, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था जिसकी हत्या पुष्यमित्र शुंग ने की थी? तो ये थे बृहद्रथ, आपको याद रखना है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है कि अशोक के द्वारा लड़े गए कलिंग युद्ध का उल्लेख है ये उसने कौन से अभिलेख में किया? तो ये किया तेरहवें अभिलेख में, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है कि अशोक का राज्यरोहण है ये किस वर्ष में हुआ? तो ये हुआ था दो सौ तिहत्तर ईस्वा पूर्व, तो आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि जो अशोक है इसका राज्य अभिषेक किस वर्ष में हुआ? तो ये आपको याद रखना है दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व, तो आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी है, ये हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि वाचस्पति गौरीला ने अर्थशास्त्र है ये किस भाषा में अर्थशास्त्र का अनुवाद किया? तो वाचस्पति गौरीला की बात करें तो इनके द्वारा अर्थशास्त्र है इसका अनुवाद किया गया हिंदी में। अगला क्वेश्चन है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कितने अधिकरण हैं? तो यह है टोटल पंद्रह, तो आंसर होगा पंद्रह।
अगला है, किसने पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा के नाम से पुकारा? तो ये पुकारता रहा था मेगस्थनीज है, इसने पाटलिपुत्र है इसको पोलीब्रोथा के नाम से पुकारा। अगला क्वेश्चन है कि भारत का इतिहास लिखने वाला प्रथम विदेशी इतिहासकार कौन था, इसका नाम बताना है। तो भारत का इतिहास लिखने वाला जो प्रथम विदेशी है इसका नाम है मेगस्थनीज, तो आंसर होगा ऑप्शन डी मेगस्थनीज। अगला क्वेश्चन है कि सबसे पहले अभिलेख जो है इसमें अशोक का नाम मिलता है कौन से में? तो ये मिलता है मास्की में, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य का राज्याभिषेक है किस वर्ष में हुआ? तो यहाँ पे हमें याद रखना है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य है इनका राज्याभिषेक हुआ 322 ईसा पूर्व, ऑप्शन बी है ये यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि धम्म महापात्र की जो नियुक्ति करने वाला प्रथम मौर्य शासक कौन था ये बताना है। तो ये थे अशोक, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अशोक। अगला क्वेश्चन, मौर्य काल में सार्थवाहा क्या था ये बताना है। तो सार्थवाह की बात करें तो व्यापारियों का काफिला था, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्य काल में प्रणय कर था। तो मौर्य काल में बात करें प्रणय कर की तो ये एक आपातकालीन कर था। कैसा कर था? आपातकालीन, जो प्रणय कर है ये आपातकालीन कर था। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य काल में वेश्याओं को क्या कहा जाता था? तो गाइस मौर्य काल में वेश्याओं को कहता, कहा जाता था रूप जीवा, तो आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य काल में न्याय व्यवस्था के बारे में कौन सा युग्म सुमेलित है? तो ये है सारे के सारे हैं, यही सही है, तो आंसर होगा ऑप्शन डी है, ये हमारा सही आंसर है। अगला क्वेश्चन कि मौर्य काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई बताना है कौन सी थी? तो मौर्य काल में प्रशासन की जो सबसे छोटी इकाई थी ये थी ग्राम, तो आंसर हो जाएगा ग्राम, ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि अशोक के अभिलेखों में जिन नगर जो व्यवहारिक महामात्रों हैं इनकी जो चर्चा हुई है उसका हमें बताना है किसमें हुई है। तो नगर व्यवहारिक महापात्रों की जो चर्चा हुई है वो हुई है राजस्व अधिकारी में, तो आंसर होगा option B. Next, Maurya Maurya वंश की अंतिम शासक बताना है कौन थे? तो मौर्य वंश के जो अंतिम शासक थे ये थे बृहद्रथ, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि अपने अंतिम समय में जैन बुद्धि जैन मुनि भद्रबासु से दीक्षा लेकर श्रवणबेलगोला में सन उन्नीस सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व संलेखना पद्धति में देह त्यागने वाला जो मौर्य शासक है इसका नाम बताना है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार पूछा जाता है, तो आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। अगला क्वेश्चन है कि मौर्यकालीन की जो अर्थव्यवस्था है इसमें जो राजकीय कृषि विभाग है इसका अध्यक्ष किसे कहते हैं? तो ये कहलाता है सीताध्यक्ष, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे जो मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था है, मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था इसमें जो राजकीय कृषि विभाग का जो अध्यक्ष होता है इसको सीता अध्यक्ष कहते हैं, सीता अध्यक्ष कहलाता है।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा वो वंश है जिसके शासकों का नाम, जिसके जो शासक हैं उनके नाम से पहले उनकी माता का नाम होता है? तो ये है सातवाहन। तो आंसर हो जाएगा सातवाहन जो वंश है, इनके ये जो शासक है इस सातवाहन वंश के शासक, इनके नाम से पहले इनके नाम के आगे इनकी माता का नाम होता है। तो यहाँ पे देखो काफी सारे क्वेश्चंस हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही घंटे के चिन्ह को जरूर दबा लीजिए जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहेंगी। Thank you for watching this video.